हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी कहानी है दरिंदगी और प्यार का सफ़र का भाग चार। आपने अभी तक पिछले वीडियो में सुना कि सुशील राधिका के फ्लैट में जाता है। सुशील को देखकर राधिका चौंक जाती है। तो सुशील और राधिका के बीच क्या हुआ, अब आगे सुनिए। चुप्पी तोड़ने के मकसद से सुशील कुछ बोलने ही वाला था कि राधिका ही पहले पूछ बैठती है, गुस्से से क्यों आए हो यहाँ? मेरे घर का पता कैसे मिला तुम्हें? सुशील फिर कुछ कहने ही वाला था कि दोबारा राधिका बोली, कुछ रह गया था क्या जिसके लिए फिर से तुम सात साल बाद वापस आए हो? क्या बिगाड़ा था मैंने तुम्हारा जो इस तरह मेरे साथ तुमने बिहेव किया? किस बात का बदला लेने वापस आए हो तुम? सुशील झुंझलाकर बोला, अरे कुछ बोलने भी दोगी या नहीं? सुशील के ऐसे रिएक्शन से राधिका सक पका गई और बड़ी बड़ी आँखें करके उसे देखने लगी। सुशील एक लंबी सी सांस लेकर कहने लगा, सुनो, मुझे तुमसे कुछ कहना है, पर उससे पहले तुम्हें कुछ बताना भी है। राधिका चुपचाप सुशील को देख रही थी और सुशील अपने आप बीती राधिका को सुनाता है कि कैसे भगवान ने उसे उसके किए की सज़ा दी है और कैसे उसकी ज़िंदगी बदल गई, पर राधिका को उस पर जरा भी विश्वास नहीं हुआ। फिर वो उसने राधिका से बोला, राधिका, यहाँ आने के बाद जब से तुम्हें देखा है, पता नहीं क्यों तुम्हारी तरफ खींचने लगा हूँ। रातों को नींद नहीं आती, पूरी रात तुम ही ख्यालों में आती हो। ऐसा एहसास मुझे इससे पहले कभी नहीं हुआ है और सुहानी के जाने के बाद मैंने कभी किसी लड़की को आंख उठाकर भी नहीं देखा है, पर तुम, तुम्हें देखने के लिए मेरा दिल और मेरी नज़रें हमेशा बेताब रहती हैं। जाने क्या हुआ है, पर लगता है कि मैं तुम्हें चाहने लगा हूँ। हाँ राधिका, मैं तुम्हें चाहता हूँ, I love you. Radhika उसे एकटक देखे जा रही थी। ऐसे क्या देख रही हो? राधिका को अब भी सुशील की बातों पर विश्वास नहीं हो रहा था और वो उसे गुस्से में बोली, निकल जाओ यहाँ से अभी के अभी। अरे पर राधिका उसकी बात बीच में काटते हुए बोली, निकलो बोला ना, निकल जाओ यहाँ से, वरना मैं पुलिस को बुलाऊंगी। सुशील समझ गया कि राधिका उसकी एक नहीं सुनने वाली, इसलिए वो बिना कुछ बोले वहां से चला गया। उसके जाने के बाद राधिका सोफे पर बैठ गई। डर, घबराहट और गुस्से के कारण उसकी सांसें जोर जोर से चलने लगी। थोड़ा शांत होने के बाद वो कुछ सोचती है, फिर मिस्टर खुराना को कॉल करती है। Hello Khurana sir, good afternoon. Sir मुझे एक हफ्ते की छुट्टी चाहिए। एक हफ्ते की छुट्टी पर किस लिए? सर एक अर्जेंट काम है, थोड़ा पर्सनल है तो आउट ऑफ स्टेशन जाना है। सर से पूछकर बताता हूँ। ओके सर। मिस्टर खुराना ने सुशील को कॉल किया। हाँ खुराना सर, बोलिए।
सर, वो राधिका को वन वीक का लीव चाहिए। वो कह रही थी कि उसे अर्जेंटली कहीं बाहर जाना है। सुशील समझ गया कि राधिका कहाँ जाने वाली है और वो मिस्टर खुराना से कहने लगा हाँ ठीक है, उसे लीव दे दीजिए। यहाँ राधिका मिस्टर खुराना के कॉल का इंतज़ार करती हुई हॉल में बेचैन होकर टहल रही थी। तभी मिस्टर खुराना का कॉल आया। हाँ हेलो सर। हाँ राधिका, तुम्हारी वन वीक की लीव सैंक्शन हो गई है। ओह, thank you so much sir. Radhika अपना सामान पैक करके उसी शाम वो निकल गई अपने शहर। सात साल बाद वो अपने शहर जा रही थी। मन में अजीब सी खुशी और बेचैनी है। जाने अब कैसा होगा उसका शहर। इसी उथल पुथल के साथ उसकी नींद लग गई। सुबह नींद से जागती है तो देखती है अभी दो स्टेशन बाद उसका शहर आने वाला है। सर्द मौसम, ऊपर से सुबह का समय, एक गर्मा गर्म चाय तो बनती ही है। खुद को तरोताजा करने के लिए गाड़ी उसके स्टेशन पर रुकी। वो अपना सामान लेकर नीचे उतर गई। स्टेशन तो बिल्कुल नहीं बदला, सब वैसा ही तो है यहाँ। जाने शहर का क्या हाल होगा। स्टेशन से निकलकर ऑटो से घर क्यों निकल पड़ी। रास्ते, वादियाँ, पूरा शहर वैसा ही तो था। हाँ, कुछ जगहों पर एक दो नई बिल्डिंग बन गई हैं, इसके अलावा तो सब वही है। राधिका के होठों पर मुस्कान और आंखों में आंसू आ गए थे। कुछ देर बाद ऑटो उसके घर के सामने रुका। सात साल के बाद मैं अपना घर देख रही हूँ। ओह, कुछ भी तो नहीं बदला यहाँ। हाँ, बस वैसी रौनक नहीं लगती जैसे सात साल पहले हुआ करती थी। वो मेन गेट के अंदर आते हुए आंगन में चली गई। वहाँ उसकी माँ गीले कपड़े तार पर डाल रही थी। आंखों में सूनापन और चेहरे पर कोई भाव नहीं थे। एक अजीब सा खालीपन था उनके चेहरे पर। राधिका माँ के पास गई और अपने हाथ उनके हाथ पर रखा। मानो सदियों से जमी बर्फ आज इस स्पर्श की गर्माहट से पिघलकर आंखों से बहने लगी। दोनों माँ बेटी एक दूसरे के गले लगकर रो पड़ी। आंसुओं से ही सारे आपसी गीले शिकवे दूर हो गए। फिर दोनों अलग हुए तो राधिका ने पूछा, माँ पापा कैसे हैं? जब से तू गई है ना तब से गुमसुम है, ना किसी से बोलते हैं ना कुछ कहते हैं। जीना है बस इसलिए जिए जा रहे हैं। कमरे में घंटों बैठे तेरी फोटो देखते रहते हैं। अभी भी वहीं पर हैं। राधिका दौड़कर पापा के कमरे में गई। वहां पापा खिड़की की तरफ चेहरा किए कुर्सी पर बैठकर राधिका की तस्वीर देख रहे थे। ये देखकर राधिका की आंखें भर आईं। वह धीरे से पापा की तरफ बढ़ी और पापा के कंधे पर हाथ रख दिए। बिना पीछे मुड़े भी पापा समझ गए कि ये स्पर्श उनके कितने करीब है। सात साल के दर्द का बांध टूटकर उनकी आंखों के रास्ते बाहर आ गया और राधिका पापा के सामने आकर उनके पैरों के पास बैठ गई। पापा उसे सीने से लगाकर रो पड़े। वो भी रो पड़ी। रोते हुए पापा उससे कहने लगे, I am sorry बेटा, तेरा ही पापा तेरे लिए काम ना आया, माफ कर दे बेटा। नहीं पापा, ऐसा मत बोलिए, आप तो हमेशा मेरे सुपर हीरो रहे हैं पापा।
जब सारी दुनिया मेरे खिलाफ थी तब आप ही मेरे साथ खड़े थे। आपने जो मेरे लिए किया वो कोई भी तो नहीं कर सकता पापा। फिर आप कैसे कह सकते हैं कि आप मेरे किसी काम नहीं आए? I love you पापा। तो फिर अपने पापा को छोड़कर क्यों चली गई थी? जानती है ना कि तू मेरी जान है। मैं आपको और माँ को ऐसी हालत में देख नहीं सकती थी पापा। दुनिया मुझ पर लांछन लगाती तो वो मैं सह लेती, पर उस लांछन के छींटे जो आप दोनों पर लग रहे थे वो मुझसे नहीं देखा जा रहा था। मुझे माफ़ कर दीजिए पापा। नहीं मेरी लाडली, ऐसा नहीं बोलते। अपनी पत्नी के तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहते हैं, अरे शांति, तुझे समझ नहीं आता, मेरी लाडो इतनी थकी हारी आई है और तुम बातों में लगा दी। चलो जल्दी से हमें खाना दो, आज मैं अपनी बेटी को अपने हाथ से खाना खिलाऊंगा। और हाँ, सब कुछ राधिका के पसंद का होना चाहिए। अब खड़ी क्या हो, जल्दी से खाना लाओ। हाँ हाँ अब भी लाई। राधिका से जा बेटा, फ्रेश हो जा और जल्दी जा, फिर खाना खाते हैं। हाँ पापा। इतना कहकर राधिका अपने कमरे में चली गई। कमरा बिल्कुल वैसा ही सजा था जैसा वो छोड़कर गई थी। एक एक सामान हाथ लगाकर देखती है और महसूस करती है सात साल पुरानी जिंदगी को, और हर बार आंखें नम हो जाती हैं उसकी। फ्रेश होकर जब राधिका नीचे आई तब देखा कि माँ ने उसकी पसंद का खाना बनाया है और पापा उसके लिए थाली सजा रहे थे। ये सब देखकर राधिका पुरानी यादों में खो गई कि कैसे वो खाने में नखरे करती और पापा उसे मनाते हुए उसके पीछे पीछे घूमते और उसे खाना खिलाते। पापा, अरे आ गई बेटा, चल जल्दी आ खाना खाते हैं। राधिका वर्तमान में आई और मुस्कुराते हुए खाने के टेबल पर बैठ गई। आज दोनों पापा बेटी एक दूसरे को खाना खिला रहे थे। माँ उन्हें देखकर मुस्कुराए जा रही थी। पूरे दिन पापा और बेटी एक दूसरे से बातें करते हुए बिता दिए। बातों बातों में राधिका ने सात सालों में हुई सारी बातें पापा को बताई। उसकी बात सुनकर पापा बहुत दुखी हुए, पर खुश भी हुए जब उन्हें पता चला कि उनकी बेटी ने अपने मेहनत के दम पर इतनी अच्छी नौकरी पाई है। शाम को माँ के साथ किचन में काम करते हुए उसे सुहानी के बारे में पता चला। माँ बेटा जो जैसा करते हैं वैसा ही भरते हैं। नियति तो यही है, पर उस बेचारी बच्ची का भी सोचकर दुख होता है। भगवान कभी किसी के साथ ऐसा ना होने दे। राधिका को माँ की बात सुनकर सुशील की बात पर विश्वास हो गया। रात को खाना खाकर राधिका अपने कमरे में आ गई। वो खिड़की के पास खड़ी होकर आज इतने सालों बाद एक सुकून भरी शाम के बारे में सोचकर ताजी हवा ले रही थी कि तभी वो कुछ देखकर चौंक गई कि उसके घर के बाहर एक लड़का अपनी कार पर पीठ टिकाए खड़ा है। वो लड़का कोई और नहीं बल्कि सुशील था। उसे देखकर राधिका गुस्से में घर से बाहर आई। उसे देखकर सुशील सीधे खड़ा हो गया।
राधिका ने आते ही अपने सवालों की झड़ी लगा दी, तुम यहाँ कैसे आए, क्यों आए, तुम मेरा पीछा कर रहे हो सुशील? सुशील उसकी बात सुनकर मुस्कुराता है और कहता है, तुम सबसे ऐसे ही बात करती हो क्या? किसी को कुछ कहने नहीं देती? राधिका उसकी बात सुनकर चुप हो गई और गुस्से में उसे घूरने लगी। वैसे मैं तुम्हें बता दूं कि यहाँ मेरा भी घर है, मैं भी अपने मम्मी पापा से मिलने आया हूँ और तुम्हें देखा तो सोचा तुमसे भी मिल लूँ। थोड़ा गंभीर होते हुए, वैसे अब तो तुम्हें सच्चाई पता चल ही गई होगी मेरे अतीत के बारे में, और तुम्हें विश्वास भी हो रहा होगा मेरी बातों का, तो शायद अब तुम मेरे दिल की बात समझ गई होगी। राधिका थोड़ा सहज होते हुए बोली, सुहानी के साथ जो हुआ वो सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ और तुम्हारे साथ हमदर्दी भी है, पर मैं तुमसे कभी प्यार नहीं कर सकती। मेरी ज़िंदगी के सात साल गुमनामी में बर्बाद हो गए। आगे ज़िंदगी में कुछ अच्छा हुआ तो माफ़ ज़रूर कर दूंगी तुम्हें, पर प्यार नहीं। उसकी बात सुनकर सुशील उदास हो गया और वो वापस जाने लगा कि पता नहीं सुशील क्या सोचकर उससे पूछ बैठा, सुनो बस एक आखिरी बार तुम मुझे एक बात बता सकती हो? पूछो, गुनाहगार तो हूँ मैं तुम्हारा और तुम्हें हक है कि तुम मुझे माफ़ ना करके मुझे सज़ा भी दो, पर क्या इन सात सालों में या कभी भी तुम्हें कोई पसंद नहीं आया? क्या तुमने किसी को नहीं चाहा? राधिका शर्मा कर सुशील की तरफ पीठ किए हुए बोली, हाँ पसंद किया है, चाहा है उन्हें। सुशील थोड़ा संकोच करते हुए बोला, क्या मैं जान सकता हूँ कि कौन है वो? हाँ मेरे बॉस हैं, मुंबई के राजपूत इंडस्ट्रीज के मालिक। सुशील चौंक कर, क्या? हाँ मैं उन्हें बहुत पसंद करती हूँ। सुशील को याद आया कि वो तो राधिका से बॉस के तौर पर कभी रूबरू हुआ ही नहीं, पर राधिका उसे क्यों चाहती है ये जानने के लिए उसने राधिका से पूछा, उसे पसंद करने का कारण बता सकती हो? उन्हें पसंद न करने का कारण ही क्या है? इतनी कोमल दिल के मालिक हैं वो, कभी उन्होंने छोटे बड़े या ऊंच नीच का भेदभाव नहीं किया, हमेशा सबकी मदद करने को तैयार रहते हैं, हमेशा अपने ऑफिस के लोगों को अपना परिवार माना है और इतना कुछ है उनके बारे में बताने के लिए कि शायद ये ज़िंदगी भी कम पड़ जाएगी। भला ऐसे इंसान को कोई क्यों ना चाहे। सुशील राधिका से अपनी इतनी तारीफ सुनकर आसमान में उड़ रहा था, पर उसके सामने ऐसा बिहेव कर रहा था कि वो राधिका के इनकार से बहुत दुखी है। सुशील ने कहा, उसका नाम क्या है? मुझे नहीं पता। क्या नहीं पता? क्या तुम उससे अभी तक नहीं मिली? नहीं, कभी नहीं मिली, पर इतना सुंदर दिल रखने वाला अपने आप में ही सुंदर होगा ना। सुशील राधिका को चिढ़ाते हुए बोला, क्या पता तुम जिसे सुंदर समझ रही हो वो असल में बंदर जैसा दिखता हो।
राधिका चिढ़कर बोली, मैंने उनके रंग रूप से नहीं, बल्कि उनके मन से प्यार करती हूँ। तो जाकर कह क्यों नहीं देती उसे? भले ही वो कितने ही बड़े दिल वाले और विनम्र क्यों ना हो, पर हैं तो वो बड़े और रईस ही ना। मेरे और उनके स्टैंडर्ड में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। कहाँ तो वो एक आसमान के सितारे और कहाँ मैं ज़मीन की धूल। हमारा मिलन कभी हो ही नहीं सकता, तो फिर क्यों मैं अपने दिल को दुखाऊं उनकी ना सुनकर। तुमसे अपने दिल की बात कहने के लिए जब मैं कसम में था, तब मेरे दोस्त ने मुझसे कहा था कि जब तक मैं तुम्हें अपने मन की बात बताऊंगा नहीं, तब तक मुझे तुम्हारे मन की बात कैसे पता चलेगी। मुझे तो तुमने मना कर दिया, खैर कोई बात नहीं। तुमसे भी मैं वही कहना चाहूँगा कि जाकर उसे अपने दिल की बात बता दो। क्या पता वो भी तुम्हें चाहता हो और तुम्हारी तरह वो भी झिझक रहा हो, और तुम दोनों ही ये झिझक तुम्हें मिलने ना दे। मेरी बात मानो और उसे सब कह दो। फिर अपने दोनों हाथ अपने पैंट की दोनों जेब में डालकर अपने कंधों को उचकाते हुए उदास होने का नाटक करते हुए सुशील ने कहा, चलो अब चलता हूँ। आज के बाद तुम सिर्फ अपने बॉस से ही मिलोगी। Best of luck, bye. Sushil वहां से चला गया। राधिका भी वापस अपने कमरे में आकर बिस्तर पर लेट गई। सुशील की कही सारी बातें उसके दिलो दिमाग पर घूमने लगती हैं। सच ही तो कह रहा था वो, जब तक मैं उन्हें नहीं बताऊंगी तब तक मुझे पता कैसे चलेगा कि उनके दिल में क्या है। इसी सोच में कब उसे नींद आ जाती है उसे पता ही नहीं चलता। वहां सुशील के खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। क्या करे क्या ना करे, इन्हीं सब में उलझा था। उसके पैर जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। आखिर राधिका उसे ही तो चाहती थी। इतनी बड़ी खुशी पाकर तो उसका मन झूमने लगा था। झूमते नाचते वो अपने कमरे में आकर बिस्तर पर लेट गया और राधिका के बारे में सोचने लगा। सोचते सोचते उसे भी नींद आ गई। राधिका को अपने घर आए पाँच दिन हो चुके थे और दो दिन में उसकी छुट्टी खत्म होने वाली थी। पापा माँ आप दोनों भी मेरे साथ मुंबई चलिए ना, वहाँ ऑफिस से फ्लैट मिला है, हम वहीं रहेंगे, बहुत मज़ा आएगा। नहीं बेटा तू जा, हम यहाँ ठीक हैं। फिर ये घर छोड़कर जाने का मन नहीं करता। तू आगे बढ़, हम बस उसी में खुश हैं। तू आगे बढ़ेगी तो हमारा कद ऊंचा होगा। फिर कभी कभी तू हमसे और हम तुझसे मिलने तो आते ही रहेंगे ना। पर पापा पर पर कुछ नहीं, तू जा और खूब नाम कमा, हम दूर रहकर भी हमेशा तेरे साथ हैं। राधिका हाँ में सिर हिला देती है। देखते ही देखते उसके मुंबई वापस जाने का दिन आ गया। माँ तो बेटे के लिए इतना सामान तैयार कर देती है कि राधिका उन्हें देखकर दंग रह गई। माँ इतना सामान क्यों पैक कर दिया? इतने सालों बाद आई है तो क्या मुझे भी जी भर लाड भी नहीं करने देगी? पता नहीं वहाँ तुझे कुछ मिलता भी है या नहीं। अरे माँ वहाँ सब कुछ मिलता है, इतना सामान देने की ज़रूरत नहीं है माँ। तुम खामोखा परेशान हो रही हो। झूठा गुस्सा दिखाते हुए चुपचाप रख इसे, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। माँ ने कहा तो राधिका ने सारा सामान पैक कर लिया।
राधिका रेलवे स्टेशन पहुँची और उसे छोड़ने उसके माँ और पापा भी आए हुए थे। सबकी आँखें नम हो गई। जल्दी आना बेटा, पापा कहने लगे। अरे पहले उसे जाने तो दो, जाएगी नहीं तो वापस कैसे आएगी? और वो तो अपना नाम कमाने के लिए जा रही है। खुशी खुशी विदा करो उसे। पापा की बात सुनकर राधिका और माँ दोनों ने मुस्कुरा दिया। थोड़ी देर में ट्रेन आ गई और राधिका मुंबई के लिए चल पड़ी। उसे विदा करते हुए पापा फफक फफक कर रोने लगे। राधिका मुंबई पहुँचते ही अगले दिन ऑफ़िस पहुँची। अपने टेबल पर बैठी और एक हफ़्ते के पेंडिंग फ़ाइल स्टडी करने लगी। अचानक दिल में एक हलचल हुई और उसकी नज़रें बॉस के केबिन की तरफ़ मुड़ गई। वो देखती ही रहती है कि मिस्टर खुराना उसके पास आकर कहते हैं, अरे राधिका कब आई? राधिका ने हड़बड़ाते हुए कहा, ओह गुड मॉर्निंग सर, जी कल ही वापस आई हूँ। अच्छा वेरी गुड। सुनो राधिका, ये फ़ाइल लो, ये बजाज एंड सन्स के साथ कोलैबोरेशन की फ़ाइल है, इसके सारे टर्म्स चेक कर लो और कुछ चेंजेस करनी हो तो बताओ। वैसे ज़्यादा जल्दी नहीं है सर, अभी आउट ऑफ़ स्टेशन गए हैं, एक हफ़्ते बाद लौटेंगे। राधिका हाँ में सर हिलाकर अपने काम में लग जाती है। रह रहकर उसे सुशील की बातें याद आ रही थी। उसे अपने मन की बात कहो तभी उसके मन की बात समझ आएगी और उसका मन बेचैन हो रहा था बॉस से मिलकर सब कहने के लिए। बार बार उसकी नज़र कैबिन की तरफ़ मुड़ जा रही थी। फ़ाइल कंप्लीट हो गई। एक हफ्ता होने को आया था और इस एक हफ़्ते में राधिका को कई साल का इंतज़ार लगा। रोज वो केबिन को देखती, पर आज केबिन में कुछ हलचल सी हुई। राधिका ने पियून से पूछा, क्या हुआ, अंदर भीड़ दिख रही है? अरे मैम, बड़े साहब मिस्टर राजपूत आए हैं तो सब मिल रहे हैं। राधिका उतावली होकर पूछने लगी, और बॉस आ गए ना? अरे वो भी आए हैं ना, पर आज बड़े साहब के साथ ही रहकर ऑफ़िस और कंपनी देखने वाले हैं, तो आज बोले किसी से नहीं मिलेंगे। राधिका ये सुनकर खुश हो जाती है और सोचती है, चलो उनके अपनी बात कहने से पहले मैं उन्हें एक बार देख भी लूँगी। थोड़ी देर बाद केबिन से सभी लोग निकले। कुछ ऑफ़िस के तो कुछ अनजान चेहरे दिख रहे थे। एक अंठावन उनसठ साल का रौबदार व्यक्ति जिसके आगे पीछे लोग घूम रहे हैं। राधिका हो ना हो यही बड़े साहब हैं, लेकिन इन बाकियों में से बॉस कौन है? अपने सिर पर थपकी मारकर गुस्से में खुद से बिना देखे बिना जाने कहने लगी, तुझे कैसे पता होगा कि बॉस कौन है, पागल लड़की। मिस्टर खुराना मिस्टर राजपूत को राधिका से मिलवाते हैं। राधिका से मिलकर और उसके काम के बारे में सुनकर मिस्टर राजपूत काफ़ी प्रभावित हुए। पूरा दिन निकल गया और उस दिन सुशील राधिका के सामने ही नहीं आया।
उसके दो कारण थे। पहला ये कि कहीं राधिका उसे देखकर उसे गलत न समझे और दूसरा ये कि वो राधिका के दिल की हलचल को और बढ़ाना चाहता था। अगले दिन भी राधिका की बेचैनी वैसी की वैसी ही थी। सुशील मिस्टर खुराना को अपने केबिन में बुलाकर कहता है, खुराना सर, वो बजाज एंड सन्स की फ़ाइल रेडी हो गई है। हाँ सर, हो गई है। मैं लेकर आऊँ, किसने तैयार की है? राधिका ने। सर, आपने ही तो कहा था। हाँ ओके, मिस राधिका को फ़ाइल लेकर आने को कहिए। Okay sir. Mister Khurana Radhika के पास आकर कहते हैं, राधिका तो मैं सर ने बजाज एंड सन्स की फ़ाइल लेकर अंदर बुलाया है। राधिका ये सुनकर बहुत खुश हो गई और फ़ाइल लेकर सुशील के केबिन में चली गई। सुशील अपना चेहरा केबिन के डोर से उल्टी तरफ़ करके दीवार की तरफ़ किए बैठा दूसरी फ़ाइल चेक कर रहा था। मैं कम इन सर। राधिका की आवाज़ सुनकर सुशील मुस्कुरा दिया और बिना मुड़े कहा, yes miss Radhika, come in. Radhika अंदर आते हुए बोली, सर ये बजाज एंड सन्स की फ़ाइल। हाँ टेबल पर रख दीजिए। राधिका ने फ़ाइल टेबल पर रख दी और सोचने लगी, शायद सर उससे बात करेंगे, पर जब सुशील ने उससे कोई बात नहीं की तो वो उदास होकर वहाँ से जाने लगी। तभी, रुकिए मिस राधिका। राधिका रुक गई। जी सर, आपको मुझसे कुछ कहना है क्या? राधिका हड़बड़ाते हुए, जी जी सर, I mean नहीं सर, मुझे ये जी नहीं वाली भाषा समझ नहीं आती। राधिका को लगा शायद सर ऑफ़िस में मुझे कैसा फील होता है वो पूछ रहे हैं। Radhika, sir everything is good, office में सब कुछ अच्छा है, खुराना सर काफ़ी हेल्प करते हैं मेरी। सुशील आँखें बंद करके ना में सर हिलाते हुए खुद से कहता है, ओ गॉड, मैं इससे क्या पूछ रहा हूँ और ये क्या बोल रही है। मिस राधिका, मैं ऑफ़िस के बारे में नहीं, आपके बारे में पूछ रहा हूँ। थोड़े कोमल स्वर में, मेरे बारे में पूछ रहा हूँ। जी सर, सुशील ने कहा। हाँ अच्छा, आपको अगर समझ नहीं आ रहा है कि कैसे कहना है तो मैं ही बात बढ़ाता हूँ। अच्छा ये बताइए कि मैं आपको कैसा लगता हूँ? सुशील के ऐसे अचानक से पूछे सवाल से राधिका चौंक गई। जी सर, हाँ मैं आपको कैसे लगता हूँ बताइए ना, क्या मैं आपको अच्छा लगता हूँ? क्यों, आप तो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। I like you, in fact I, क्या आप मुझसे? राधिका शर्माते हुए बोली, मैं जब आपके बारे में जानती ही तब से आपको पसंद करती हूँ। आपके काइंड हार्ट और नेचर से मैं बहुत प्रभावित हुई हूँ और तब से आपको, पर यह बात मैं आपको देखकर कहना चाहती हूँ। सुशील उसकी बात सुनकर मुड़ता है और जैसे ही वो मुड़ता है राधिका उसे देखकर चौंक गई। तुम? हाँ मैं सुशील। राधिका ने कुछ ध्यान देकर कहा, सुशील राजपूत तो तुम हो यहाँ के मालिक, मुझे पहले क्यों नहीं समझ में आया? लेकिन अब तो सब कुछ ठीक हो गया है ना? राधिका रोते हुए बोली, कुछ ठीक नहीं हुआ है। ऐसा कहते हुए राधिका केबिन से रोते हुए निकल गई।
सुशील उसे रोकते ही रह गया, पर वो नहीं रुकी। वो सीधे अपने टेबल पर आकर अपना पर्स ली और ऑफ़िस से निकल गई। प्यून दूसरे स्टाफ पर, यहाँ तक कि सिक्योरिटी गार्ड भी उससे पूछते रह गए कि क्या हुआ, पर राधिका बिना किसी बातों का जवाब दिए रोते हुए वहाँ से निकल गई। राधिका घर पहुँचते ही अपना पर्स एक तरफ़ फेंकते हुए सोफे पर बैठकर खूब रोने लगी और अपना फ़ोन स्विच ऑफ़ कर दिया। रोते रोते वो वही सोफे पर सो गई। सुबह उसकी नींद जल्दी खुल गई, वो कुछ सोचने लगी और तैयार होकर अपने साथ कुछ लेकर जल्दी से ऑफ़िस के लिए निकल गई। जब वो ऑफ़िस पहुँची तब सिर्फ़ सिक्योरिटी गार्ड भी वहाँ होता है। राधिका सीधे सुशील के केबिन में चली गई और अपने साथ लाया सामान वहाँ रखकर ऑफ़िस से निकल गई। सुशील जब ऑफ़िस आया तो अपने केबिन पर टेबल पर कुछ रखा देखा तो उसके पैरों तले ज़मीन खिसक गई। दरअसल वो चीज़ राधिका का रेजिग्नेशन लेटर था और साथ में एक खत भी, जिसमें लिखा था, मैंने तुमसे कहा था ना कि ज़िंदगी में कुछ अच्छा होगा तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगी, तो मैंने तुम्हें माफ़ किया क्योंकि मुझे प्यार हुआ, पर मैं तुमसे प्यार नहीं कर सकती क्योंकि स्वाभिमान और आत्मसम्मान बड़ी बात होती है, प्यार से भी बड़ी, इसलिए मैं जा रही हूँ और अगर तुम मुझसे सच में प्यार करते हो तो मुझे कभी ढूँढने की कोशिश मत करना। सुशील की आँखें नम हो गई, वो आँखें बंद कर लेता है और आँसू की धार उसके गालों पर बहने लगी। आज बीस साल गुजर गए, पर सुशील ने राधिका की जगह किसी को नहीं दी। राधिका की यादों में जीते हुए उसने अकेली ही ज़िंदगी गुजारने का फैसला किया है और उसकी यादों के सहारे वो उसे प्यार भी करता है और खुश भी रहता है।